हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज की न्यूज़पेपर एनालिसिस में। इस चैनल पे मैं आप सबके लिए इम्पॉर्टेंट न्यूज़ कवर करवाती हूँ current affair from Indian Express newspaper से एंड अदर रिसोर्सेज से, PIB वगैरह से, ताकि आपका फोकस इंपॉर्टेंट न्यूज़ पे रहे। एंड यहाँ पे मैं आपको यूटिलाइज़ करना भी बताती हूँ कि आप उसे अपने prelims, GS papers and interview point of view से कैसे पढ़ सकते हैं, ऐसे में कैसे उसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं, राइट। आपको बने रहना है साथ वो, ताकि आप अपने एग्ज़ाम में न्यूज़पेपर का एक एक्चुअल बेनिफिट ले सकें। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का मोटिवेशनल कोट है, if you want to shine like sun first burn like a sun. ठीक है, आपको इतनी कड़ी मेहनत करनी है कि ताकि आप निखर कर आएँ। आपकी मेहनत आपको जो सक्सेस दिलाएगी ना, वो बताएगी कि आपने कितनी मेहनत की है। ठीक है, इतनी कड़ी मेहनत करनी है आपको। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express analysis lecture. Index पहले देख लेते हैं, इंडेक्स क्या है कि आज हम कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ को कवर करेंगे। फालतू की न्यूज़ तो टीवी डिबेट्स में भी होती है, ठीक है, न्यूज़ चैनल्स में भी होती है, बट हमें क्या करना है, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। तो कुछ ही पढ़ेंगे बट अच्छा पढ़ेंगे और अच्छे से उसे यूटिलाइज़ करेंगे, राइट। फर्स्ट न्यूज़ है pink bollworm and cotton, page number 1 पे मिलेगा। फार्मर्स राजस्थान एंड हरियाणा के परेशान हैं इसकी, इस कीड़े से। ये इंपॉर्टेंट है prelims के लिए, GS paper 3 agriculture के लिए एंड इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि एग्रीकल्चर में जो, में जो पेस्ट वाली एक प्रॉब्लम चल रही है रिसेंटली, आप देखते होंगे कि locust and pilk, pink bollworm है, उनका आप निपटारा कैसे कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे आपको क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है पोक्सो एक्ट। इसमें कुछ सजेशंस, कुछ चेंजेस की बात इसमें की, की गई है। इसमें कहा गया है कि 16 से 18 साल में अगर कोई सेक्सुअल एक्टिविटी होती है तो उसमें ये एक हमें कंसेंटिंग का भी देख, देख के चलना है, क्योंकि सेक्सुअल क्यूरियोसिटी होती है इस एज में, राइट। फिर हमें ऐसे बिल्कुल केस फाइल नहीं कर देना, हमें प्रोसिक्यूट नहीं करना, हमें देखना है कि वो क्या कंसेंटिंग था। ये इतनी उम्र के अगर बच्चे करें तो ये छोड़ा जा, छो, अ, मतलब छोड़ा जा सकता है, ठीक है, एक्सेप्ट किया जा सकता है। कावेरी रिवर वाटर डिस्प्यूट पढ़ेंगे, आजकल बहुत न्यूज़ में है, ये prelims के लिए इंपॉर्टेंट है, GS paper 2 and interview, interview में जो इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट होते हैं वो भी पूछा जा सकता है, ठीक है, कि इसे कैसे सॉल्व करें, क्योंकि रिवर वाटर वो डिस्प्यूट ना वो कहीं ना कहीं स्टेट्स के बीच में दरार, दरार लेके आ जाएगा, जो एक कोऑपरेशन होता है स्टेट्स के बीच में वो कहीं ना कहीं हार्म करेगा।
फर्स्ट न्यूज़ देखते हैं, from Rajasthan to Haryana, a pest wreaks havoc in the cotton field. ठीक है, यहाँ पे है ये पिंक बुलवॉर्म, बॉलवॉर्म। ठीक है, ये लग जाता है कॉटन के जो आ, मतलब कॉटन के जो फ्लावर्स होते हैं उसमें ही चला जाता है और फिर ये बीज खाने लग जाता है उसके, और रुई किसी भी काम की नहीं रह जाती उसके बाद। ठीक है, प्रॉब्लम देखेंगे, ये ऐसा दिखता है कुछ पिंक बॉलवॉर्म, और ये ऐसा कॉटन कर देता है, ये ख़राब करके खा देता है पूरा कॉटन, ये ऐसा ख़राब हो जाता है। India is the only BT cotton growing country. ये हमें देखना है कि पिंक बॉलवॉर्म ना बीटी कॉटन जो बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा जो कॉटन बनाया गया है उस पर भी ये चला जा रहा है, वो भी बीटी, वो भी पेस्ट रेजिस्टेंट नहीं है। ठीक है, जैसे कि अदर बॉलवॉर्म होते हैं जो पीजन पी में भी लगते हैं, सनफ्लावर में भी लगते हैं, ये पिंक बॉलवॉर्म कहाँ लगता है? सिर्फ और सिर्फ कॉटन में लगता है। इतना फेथफुल है। The infestation of insect pest whose larvae bore into cotton bolls through lint fibre, lint fibre के थ्रू वो सीड को खाने लग जाते हैं। ये अक्टूबर, नवंबर, सितंबर के दौरान होता है जब कॉटन की खेती अपने पीक पे होती है, कॉटन की फसल अपनी पीक पे होती है, मैच्योर हो चुकी होती है। ठीक है, तब इन्हें ये कॉटन पे जाना पसंद है, मतलब उसे खाना पसंद है, और फिर ये पूरी फसल को ख़राब करके ये र-, ये रख देते हैं, ये वाले कीड़े पिंक बॉलवॉर्म। ठीक है, ये कॉटन फार्मिंग को ख़राब करने के लिए ही जाना जाता है, पेस्ट है। ये नेटिव है एशिया का, but has become an invasive species in most of the world's growing cotton growing regions. ठीक है, एक इन्वेजिव स्पीशीज़ भी बन चुका है क्योंकि ये अदर जो वर्ल्ड की कंट्रीज़ हैं जो, अ, कपास उगाती हैं वो वहाँ पे भी दिक्कत कर देते हैं, तो ये इन्वेजिव स्पीशीज़ है क्योंकि वहाँ की खेती को नुकसान पहुँचा रहा है। जो भी स्पीशीज़ बायोडाइवर्सिटी को, लोकल बायोडाइवर्सिटी, खेती या किसी भी प्रकार से नुकसान पहुँचाती है तो वो इन्वेजिव स्पीशीज़ कहलाई जाती है। ठीक है, in parts of India the pink bollworm is now resistant to first generation transgenic BT cotton. ठीक है, यानी कि बीटी कॉटन, बीटी कॉटन जो है उसमें भी ये पेस्ट चला जा रहा है अब, क्योंकि हमारे देश में कॉटन ही है जिसकी खेती, अ, बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू, मतलब बायोटेक्नोलॉजी वाले कॉटन उगाई जा, उगाई जा सकते हैं।
ठीक है, सिर्फ कॉटन ही है हमारे देश में ऐसा अभी। अब उस पर भी पेस्ट लगने शुरू हो गए। कॉटन के बारे में कुछ की फैक्ट देख लेते हैं। ये खरीफ क्रॉप है, ये वाला स्पेशली आपके prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। छः से आठ महीने चाहिए होते हैं इसे मैच्योर होने के लिए। एरिड क्लाइमेट आपने सुना होगा, ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल कहाँ मिलती है? वो महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका, गुजरात, हरियाणा के कुछ पार्ट्स में, राजस्थान में, यहाँ पे कॉटन की खेती की जाती है। ये एरिड क्लाइमेट के लिए भी, एरिड क्लाइमेट में भी उग जाता है अच्छे से। Occupies 2.1% of the world's arable land. ठीक है, 27% ऑफ वर्ल्ड के टेक्सटाइल नीड्स जो होती हैं, जो कपड़ों की नीड्स होती हैं, वो कॉटन से फुलफिल होती हैं। टेम्परेचर चाहिए होता है। ये वाले छोटे छोटे फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके prelims के लिए। ठीक है, क्योंकि वहाँ वहाँ पे जब ओनली वन ओनली टू आएगा तो वहाँ पे फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ही है जो काम आएगी उस समय। ठीक है, ये 20 से 30 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर इसमें चाहिए होता है। रेनफॉल चाहिए 50 to 100 centimetre. Soil type cotton soil, black soil चाहिए होती है इसे, इसे रेगुर सॉइल भी कहते हैं और क्या कहते हैं, सेल्फ प्लोट सॉइल भी कहते हैं। सेल्फ प्लोट सॉइल मतलब क्या होता है, जब सूखा आता है, जब सूखी हो जाती है ये वाली सॉइल तो ऐसे ऐसे डीप क्रैक्स ये बना देती है, डीप क्रैक्स ये बना देती है, तो यहाँ से बीज बीज को डालना अंदर ईजी हो जाता है। ठीक है, और जब इसमें पानी पड़ जाता है तो ये ऐसे सूज जाती है, स्वेल कर जाती है। ठीक है, तो इसे सेल्फ फ्लोट सॉइल भी कहते हैं कि इसमें गुड़ाई करके या खुदाई करके नहीं होता, मतलब हो सकता है आराम से बीज इसमें पड़ सकते हैं अगर सूखा हो और क्रैक्स इसमें आए हों तो। ठीक है, इसे सेल्फ फ्लोट सॉइल भी कहा जाता है। ठीक है, प्रोडक्ट क्या है, कॉटन को हम फाइबर की तरह ऑयल, कॉटन के तेल का, कॉटन के बीज का तेल निकलता है, राइट, और इसे एनिमल फीड की तरह भी यूज़ करते हैं। सबसे ज़्यादा उगाया जाता है इंडिया में, उसके बाद चाइना में, उसके बाद यूएसए में। ये टॉप प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ हैं। अब इंडिया में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है, इसका मतलब अगर हमें लीडिंग प्रोड्यूसिंग कंट्री बननी है अगर हमें कॉटन की, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें जो पेस्ट अटैक हो रहे हैं उस पर ध्यान देना होगा। फार्मर्स को कोई दिक्कत ना आए, कॉटन प्रोड्यूसिंग फार्मर्स जो है उन्हें कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, टॉप कॉटन प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन कौन से हैं, गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना सबसे ज़्यादा होता है गुजरात पे। और अभी कहाँ ये दिक्कत कर रहा है, स्पेशली राजस्थान एंड हरियाणा के एरियाज़ में ये वाला वॉर्म दिक्कत कर रहा है। ऐसे आपको करना होता है न्यूज़ का एनालिसिस, क्योंकि ये एरिया स्पेसिफिक न्यूज़ हुई, राइट। आपको देखना है कि ये इससे prelims में कौन सा क्वेश्चन बनता है, mains में कौन सा क्वेश्चन बनता है। mains में एग्रीकल्चर में क्वेश्चन बन सकता है कि पेस्ट अटैक वगैरह से कैसे छुटकारा पाया जाए, या इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है ये।
ऐसे करते हैं न्यूज़ का एनालिसिस कि ताकि आप उस न्यूज़ को पढ़ के सिर्फ छोड़ नहीं दें, आप उसे अच्छी तरीके से एनालाइज करें। Next important news is POCSO. Law panel says keep consent age 18 but take less severe look when kids 16 to 18 years के जब किड्स इन्वॉल्व होते हैं, जब बच्चे इन्वॉल्व होते हैं किसी सेक्सुअल एक्टिविटी में, तो आपको उसे लेस सीवियर देखना, उसे उतना सीवियर केस नहीं देखना पोक्सो के अंदर, ठीक है, क्योंकि इस टाइम पे क्या होती है, सेक्सुअल क्यूरियोसिटी होती है। इसमें यहाँ पे जो लॉ मिनिस्टर हैं उन्होंने, अ, ये सजेशन एक पॉइंट आउट किया है, ठीक है। अब इसमें डिबेट चल रही है, क्या हमें 18 से कम उम्र को कर देना चाहिए कंसेंट लेने के लिए या 18 ही रखना चाहिए। <clears throat> Stating that it is not advisable to tinker with existing age of consent 18 under the POCSO Act exempt adolescent sexual act from the purview of the criminal law. The Law Commission of India has instead favored introducing judicial discretion in the matters of sentencing in cases involving 16 to 18 years of age. इन्होंने कहा है कि एज को 18 ही रखो कंसेंट की, पर 16 टू 18 इयर्स की एज में जब कोई सेक्सुअल एक्टिविटी वाली कोई, अ, कुछ पता चलता है आप सबको, तो ये देखिए कि अगर दोनों की कंसेंट है तो ओके, ठीक है। It says that it will ensure the law is balanced. Law is balanced मतलब उन्हें, अ, मतलब उन्हें प्रोसिक्यूट ना किया जाए, उन पे कोई कार्यवाही नहीं की जाए जिन, जिनकी मर्ज़ी से ये हुआ है, जिन दोनों की मर्ज़ी से ये हुआ है, राइट। हमें बेस्ट इंटरेस्ट देखना है चाइल्ड का, चाइल्ड के साथ कोई सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन भी ना हो, क्योंकि काफ़ी आपने देखा होगा कि हाउस होल्ड में ही अपने रिलेटिव्स, अप, अप, अपने फैमिली मेम्बर्स परेशान करते हैं चाइल्ड को, सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करते हैं। वो नहीं होना चाहिए, वो भी हमें ध्यान में रखना है। पर जब बच्चे बड़े हो गए हैं, कम से कम 16 से 18 साल की उम्र के अगर बीच में है, तो अगर उनकी कंसेंस से हुआ है, ठीक है, कंसेंट से हुआ है, तो उसमें थोड़ी सी, अ, फ्लेक्सिबिलिटी रखनी चाहिए, ये यहाँ पे बोला गया है। यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाता है अपने लिए पॉक्सो एक्ट, ठीक है। पॉक्सो एक्ट क्या है? पॉक्सो एक्ट ये आया था फोर्टीन नवंबर 2012 में, UN convention on the rights of child 1992 में के तहत हमने क्या किया था, रेटिफाई किया था हमने ये वाला कन्वेंशन। उसके बाद हम ये एक्ट लेके आए। रेटिफिकेशन कल मैंने आपको बताया था, साइन करना कि हाँ, हामी भरना कि yes it is also important, ratify करना कि अपनी कंट्री में उससे रिलेटेड हम कोई कानून लेके आए, उसे इम्प्लीमेंट करेंगे बिल्कुल अच्छे से, with the letter and the spirit.
यही होता है रेटिफिकेशन। तो इस वाले कन्वेंशन के बाद हमने क्या किया, गवर्नमेंट ने क्या किया, पोक्सो एक्ट लेके आई ताकि बच्चों के अधिकारों का संरक्षण कर सक, किया जा सके। The aim of this special law is to is to address offences of sexual exploitation and sexual abuse of children which were either not specifically defined or in or inadequately penalized. ठीक है, इसमें क्या था कि बच्चों के साथ जो भी शारीरिक शोषण हो रहा है उसे हमें बंद करना है, उसे हमें क्रिमिनलाइज करना है। इसमें एक बच्चे को बोला गया था कि वो 18 साल से नीचे है, इसका मतलब वो नाबालिग है। The act provides punishment as per the gravity of offence. Gravity of offence का मतलब क्या होता है, कितना गंभीर मुद्दा है ये, ठीक है, उसके हिसाब से पनिशमेंट दी जाती है। The act was further reviewed and amended in 2019 to introduce more uh, stringent punishment including death penalty, जो penalty for committing sexual crimes on children. ठीक है, यानी कि 2019 में इसकी जो पनिशमेंट थी वो और कड़ी कर दी गई। ठीक है, बहुत ही कड़ी सज़ा मिलने लग गई थी 2019 के बाद कि बच्चों का शारीरिक शोषण कोई नहीं होना चाहिए बिल्कुल। ठीक है, क्या फीचर्स हैं, ये जेंडर न्यूट्रल है, सबसे बड़ी बात ये जेंडर न्यूट्रल है, क्योंकि आपने न्यूज़ में भी सुना होगा कि बॉय इज़ ऑल्सो, जो बॉयज़ होते हैं वो भी इससे सफ़र करते हैं सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन से। अभी कल परसों की न्यूज़ है, by a boy was suffering from sexual exploitation from his own mother. अपनी अपनी खुद की मम्मी से, अपनी मासी से वो सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन सहता था। The act recognizes both girls and boys, यानी कि ये कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं जो जेंडर न्यूट्रल होने ज़रूरी हैं। ठीक है, हम किसी एक जेंडर पे नहीं पूरा पूरे लॉ को बना सकते हैं, राइट। इंक्लूसिव एंड इक्वल होना चाहिए law. Can be victims of sexual abuse and such abuse is a crime regardless of the gender of the victim. क्या जेंडर है फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क ये पड़ता है कि उसके साथ सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन हुआ है तो सज़ा मिलेगी ही मिलेगी। This is in line with the principle that all children have the right to protection from sexual abuse and exploitation. ठीक है, कम से कम कानून को नहीं डिस्क्रिमिनेट करना चाहिए जेंडर के बेस पे।
ठीक है, अब रिपोर्टिंग केसेस में भी ईज कर दिया गया। There is sufficient general awareness now to report cases of sexual exploitation. Awareness के थ्रू भी ये आ, इसमें बढ़ोतरी देखी गई है कि सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के केसेस को अब आ, उसे एफ आई आर करवाई जा रही है। ठीक है, सिर्फ इंडिविजुअल्स के द्वारा ही नहीं, इंस्टीट्यूशंस के द्वारा भी, ताकि जो मुजरिम है उसे कड़ी से कड़ी सज़ा मिल सके। ठीक है, यहाँ पे अब ये वाला इम्पॉर्टेंट है, थोड़ा बहुत समझना इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जो बोला गया है ना उसका एक पर्सपेक्टिव समझना इम्पॉर्टेंट है। इसमें क्या इन्होंने बोला है कि blanket criminalisation of sexual activity amongst land amongst and with the child though intended to safeguard children is leading to incarceration of young boys and girls who engage in sexual activities, जो consent के साथ activities में engage होते हैं उनके साथ ये अन्याय होगा। मतलब ब्लैंकेट क्रिमिनलाइजेशन कर देना इज़ बैड। ठीक है, हमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी रखनी चाहिए, हमें केस टू केस बेसिस पे चलना चाहिए, राइट right? जो यंग बॉयज़ एंड गर्ल्स हैं जो सेक्सुअल एक्टिविटी में एक दूसरे के साथ इंगेज होना चाहते हैं, उन्हें हमें क्या करना है, उन्हें भी हमें सेफ गार्ड प्रोवाइड करना है। ठीक है, मैटर क्या करता है, कॉन्सेंट। द मेंटल ट्रॉमा, यानी कि पोक्सो एक्ट के अंदर अगर एक यंग बॉय एंड गर्ल है, माना सेवनटीन ईयर्स की है या है, ठीक है, मतलब अगर सेवनटीन ईयर्स के हैं दोनों, अगर वो इंगेज हुए हैं <clears throat> सेक्सुअल एक्टिविटी में, अगर हम उन पे पोक्सो एक्ट चलाएंगे तो क्या होगा, एक तो फैमिली, रिलेटिव्स, पूरी सोसाइटी, ट्रॉमा होगा, मेंटल ट्रॉमा होगा, ऊपर से अब लॉ भी आ गया। ठीक है, लॉ मतलब अब लॉ भी पीछे पड़ जाएगा उनके, राइट। तो मेंटल ट्रॉमा फेस करता है ऐसे ऐसे में वो बच्चा। ठीक है, तो हमें ये प्रोटेक्ट कर, ये हमें प्रोटेक्ट करना है कि उसे कोई मेंटल ट्रॉमा ना हो। The commission, which went into various aspects of the issue, said it finally presented with the three possible solution इन्होंने दिखाए हैं। A blanket reduction of the age of consent, ठीक है, 18 साल से कम कर दी जाए, 16 कर दी जाए। पहला तो ये वाला उन्होंने सजेशन दिया है, एक सॉल्यूशन दिया है, introduction of limited exception in case of consensual sexual act involving a child. ठीक है, हमें एक लिमिटेड एक्सेप्शन देखनी है, हमें कंसेंस देखना है उसमें कि कंसेंट थी कि नहीं थी। 16 साल से अगर ऊपर है फिर तीसरा सॉल्यूशन ये है कि हम जुडिशरी के ऊपर छोड़ दें, जुडिशियल डिस्क्रिशन हम देखें, ठीक है, जुडिशरी इसे कैसे इंटरप्रेट करती है, जो रोमांटिक रिलेशनशिप्स होती हैं बिटवीन एडोलसेंट्स, 16 से 18 साल तक के बीच में जो रोमांटिक रिलेशनशिप होती है उसे कैसे जुडिशरी देखती है, कैसे इंटरप्रेट करती है, या केस टू केस बेसिस पे वो कैसे चीज़ों को देखती है, ये जुडिशरी पे छोड़ दें। ये तीन सॉल्यूशंस बताए गए हैं, ये देखना पड़ेगा आगे कि कौन सा सॉल्यूशन लिया गया है। ये बात तो है कि पोक्सो एक्ट में एक बड़ा चेंज आने वाला है, ठीक है। कॉन्सेंट है कि नहीं है ये भी एक इन्वेस्टिगेशन के लिए काफ़ी एक मैटर हो जाएगा, ठीक है। Further, the police investigation uh, suffers from a great number of inadequacies, and if it is the investigating agencies that get to determine if there was consent or not, then lot of genuine cases that need to be prosecuted under the POCSO Act may not be seen on trial account of the investigating agencies themselves declaring. यहाँ पे एक ड्रॉबैक बताया गया है कि अगर हम देखेंगे कि कंसेंट थी कि नहीं थी, ठीक है, इसमें क्या होता है, फैमिली, रिलेटिव्स या जिसके द्वारा ये किया गया है वो उसे, वो उस विक्टिम को हैरस करके या इन्फ्लुएंस करके वो ये मनवा सकता है कि आपकी कंसेंट थी, राइट। वो तो ये जो जेन्युइन केसेस हैं, यानी कि जिनमें मुजरिम को सज़ा मिलनी भी चाहिए, वो लोग भी छूट जाएंगे ऐसे चक्कर में तो, ठीक है। और दूसरी है, एक होती है non consensual romantic relationship, right. इसमें क्या होता है, कंसेंट नहीं भी होती बट रिलेशनशिप है, कंसेंट नहीं है बट रिलेशनशिप है, उसमें आप क्या करेंगे, ये भी एक प्रॉब्लम है, राइट। आपने देखा होगा, आपने कुछ रेप केसेस देखे होंगे जिसमें ये बोला गया है कि कंसेंट थी उसकी, वो अपनी मर्ज़ी से गई थी, राइट। तो ये चीज़ें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम, एक बिल्कुल कंफ्यूजन क्रिएट करने वाली है। It said the very real possibility of young girls being easily seduced in love trap. इसमें क्या होगा, लव मतलब लव ट्रैप में फंसाया जाएगा, ठीक है, उनसे सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करवाई जाएंगी, वो भी उनकी कंसेंट के साथ, क्योंकि लव ट्रैप है, ठीक है, उन्हें फिर बेच दिया जाएगा, जो इग्नोर नहीं किया जा सकता।
चिल्ड्रन को मिसयूज़ किया जाएगा एब्यूज़र्स के द्वारा, ठीक है, उन्हें प्रोस्टिट्यूशन में भेज दिया जाएगा उनकी कंसेंट पहले बुलवा के, ठीक है, जैसे कि पहले लव ट्रैप में फंसाया, कंसेंट ले ली, एक्टिविटीज़ की, उसके बाद बेच दिया। पुलिस को क्या लगेगा, हाँ इसकी मर्ज़ी थी, राइट, और बल्कि क्या है, लव ट्रैप है, मुजरिम है यहाँ पे भी, राइट। पोक्सो एक्ट में अभी क्या है कि अगर किसी लड़की के साथ कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है बाय हस्बैंड, लवर और any other person, amounts to an offence, offence होगा वो सेक्शन 375 ऑफ द आईपीसी। और पोक्सो एक्ट के तहत भी गर्ल चाइल्ड का मतलब क्या है, 18 से कम उम्र के साथ। इसीलिए अभी क्या करना है, अभी इसमें लॉ मिनिस्टर ने पॉइंट आउट किया है कि हमें ये 16 टू 18 जो ईयर्स हैं, हमें इसमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी या एक्सेप्शन लेके आनी होगी, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये GS paper 2, Kaveri river water dispute है, बहुत न्यूज़ में रहता है, इससे क्वेश्चन बनता भी है, इंटरव्यू में भी बनता है और कावेरी नदी से क्वेश्चन बनता है या किसी ट्रिब्यूनल से क्वेश्चन बनता है प्रीलिम्स में। Bandh over Kaveri issue disturbs life in Bengaluru, southern Karnataka. सबसे पहले समझते हैं कावेरी डिस्प्यूट क्या है, उसके बाद समझेंगे कि उन्होंने बंद क्यों बुलवाया है, ठीक है। A carefully crafted monthly schedule governs the distribution of water, यानी कि कावेरी नदी पहले सबसे पहले समझते हैं। ये है कावेरी नदी, ये बिल्कुल सेक्रेड नदी मानी जाती है। तमिलनाडु एंड कर्नाटका इसके टू मेजर स्टेट्स है जहाँ से ये बहती है। इसे पोन्नी कहा जाता है तमिलनाडु में। ये सेक्रेड रिवर है सदर्न इंडिया की। राइज होती है ब्रह्मगिरी हिल से। ये वाले जो छोटे-छोटे फैक्ट्स हैं ये वाले प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। राइज होती है ब्रह्मगिरी हिल से, यहाँ पे, ठीक है, ये वाली ब्रह्मगिरी हिल से राइज हो रही है। टू स्टेट्स यहाँ पे ले रहे हैं इसका पानी। जबकि ड्रेनेज क्या है, ड्रेनेज बहुत बड़ा है जिसमें हम केरला को भी इंक्लूड करते हैं, आंध्रा को भी इंक्लूड करते हैं। ड्रेनेज बहुत बड़ा है इसका, बट ये टू स्टेट्स हैं जहाँ पे ये मेजर रूप से बहती है।
Flows in a southeasterly direction through the states of Karnataka and Tamil Nadu and descends Eastern Ghat में बहते हुए चली जाती है, पौंडीचेरी से होते हुए चली जाती है बे ऑफ बंगाल में। इसकी left bank and right bank tributary पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है? Arkavathi, Hemavathi, Shimsha, Harangi. Right bank tributary कौन सी है? लेफ्ट बैंक कौन सी होती है? जैसे कि ये वाली एक नदी यहाँ पे बह रही है तो ये वाली राइट है हो गई, जो वाली इस तरफ से आ रही है वो राइट हो गई, जो इस तरफ से आ रही है वो लेफ्ट हो गई। ठीक है, ये ऐसे आपको ध्यान देना है कि लेफ्ट बैंक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन-कौन सी है इसमें। राइट बैंक कौन सी है? लक्ष्मण तीर्था, स्वर्णावती, नोयल, भवानी, काबिनी एंड अमरावती। ये वाली हो गई इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी। अब मुद्दा ये है कि यहाँ से ये होती है राइस। ठीक है, कर्नाटका कहता है कि पहले हम अपने फार्मर्स को, अपने लोगों को पा-, मतलब पानी दे दें, क्योंकि ये इरिगेशन एंड ड्रिंकिंग वाटर के लिए ये नदी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कर्नाटका कहता है कि पहले हम अपने लोगों को पानी दे दें, उसके बाद तमिलनाडु में भेजेंगे। और जो हर बार होता भी था, ठीक है, कुछ अपने रिजर्वियर्स में स्टोर करके ये लोग तमिलनाडु के लिए भेज दिया करते थे पानी। पर दिक्कत आ गई मानसून की वजह से, मानसून ने कर दिया डेफिशिएट। ठीक है, पानी उतना बरसा ही नहीं। ठीक है, अब यहाँ पे कोई ग्लेशियर तो है नहीं कि वो बिल्कुल पेरेनियल सोर्स होगा पानी का, नहीं, हिमालयन रिवर्स तो पेरेनियल सोर्स है। ये वाली ज़्यादातर पानी होता है इनमें सीजनल में, ठीक है, सीजन्स में होता है, इसीलिए साउथ इंडिया की रिवर्स को सीजनल रिवर्स भी कहा जाता है। ठीक है, अब पानी बरसा नहीं, मानसून में उतनी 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 वाटर अवेलेबिलिटी हुई नहीं, तो कर्नाटका <clears throat> क्या भेजेगा तमिलनाडु को? ये वहाँ के सीएम ने पॉइंट आउट किया है, अपना एक मुद्दा रखा है कि हमारे पास पानी है ही नहीं देने के लिए। देखते हैं ये क्या स्कीम है वाटर शेयर की। In a normal water year, normal water year हाँ की अवेलेबिलिटी रहे, ठीक ठाक रहे कि हाँ दोनों स्टेट्स में शेयर हो जाए। ठीक है, रिलीज़ करना है 177.25 thousand million cubic feet of water देना है जून टू मई टू तमिलनाडु। ये कोटा इन <clears throat> इंक्लूड होता है 123.14 thousand million cubic feet monsoon के दौरान। ठीक है, क्योंकि मानसून के दौरान पानी की अवेलेबिलिटी होती है, पर इस बार नहीं हुई।
The ongoing south west monsoon season often triggers dispute. ये कभी-कभी ट्रिगर कर देता है डिस्प्यूट जब रेनफॉल नहीं होती, जब रेनफॉल की कमी हो जाती है। कावेरी रिवर एक वाइटल सोर्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है मिलियंस ऑफ पीपल, यानी कि कर्नाटका एंड तमिलनाडु के लाखों लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है पीने के पानी के लिए एंड इरिगेशन, सिंचाई के लिए। ठीक है, वहाँ पे फार्मर्स वगैरह की लाइफ काफ़ी डिस्टर्ब होती है, एग्रीकल्चर डिस्टर्ब होता है, जिस वजह से कभी-कभी प्रोटेस्ट भी होते हैं, कभी-कभी वॉलेंस भी होता है वहाँ पे। ठीक है, ये चल रहा है सौ डेढ़ सौ सालों से और काफ़ी बार सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंशन के द्वारा और एक, अ, वाटर डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए ट्रिब्यूनल भी बनी थी, उसके द्वारा केस टू केस निकाले गए। ठीक है, कुछ गाइडलाइंस निकाली गई, जैसे कि एग्रीमेंट साइन हुआ था 1924 बिटवीन मद्रास प्रेसिडेंसी एंड मैसूर में। क्या बोला गया? ठीक है, इसमें बोला गया कि it entail the principle that upper riparian state ना कंसेंट लेंगे पहले किसी भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी से, जैसे कि रिजर्वियर हो गया, डैम हो गया, इन सबको बनाने से पहले कंसेंट लेंगे तमिलनाडु गवर्नमेंट की, जो लोअर राइपेरियन स्टेट है। ठीक है, अब ये डिस्प्यूट कब स्टार्ट हुआ? 1974 में, जब कर्नाटका ने स्टार्ट कर दिया था डाइवर्ट, मतलब अपने रिजर्वियर की तरफ वाटर को डाइवर्ट करना स्टार्ट कर दिया था विदाउट तमिलनाडु's कंसेंट। तो दिक्कत है, राइट? यानी कि अब नदी तो एक ना, एक नेशनल, अ, रिसोर्स है, ठीक है, न-, अ, मतलब नेशनल भी है, नेचुरल भी है, किसी ने वो नदी तो नहीं बनाई और ऐसा तो नहीं है कि वो, अ, मतलब नेशन या फिर सेंटर किसी एक स्टेट की तरफ है, नो। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि एक नेशनल रिसोर्स है, इसका मुद्दा, अ, एक मतलब नेशन के तरीके से किया जाएगा, दोनों स्टेट्स को ध्यान में रखते हुए इक्वल बेसिस पे हमें ध्यान में रखते हुए इस मुद्दे को सॉल्व करना है। लेटेस्ट टर्न क्या है? अगस्त 14 में Tamil Nadu government approach the Supreme Court seeking its intervention in compelling Karnataka, क-, मतलब कि कर्नाटका को बोला कि आप इमीडिएटली रिलीज करो 24,000 क्यूबिक फीट पर सेकेंड, ठीक है, of water from its reservoir. अब कर्नाटका गवर्नमेंट ने बोला कि रेनफॉल ना होने की वजह से हमारे यहाँ तो पहले से ही कमी है, केरला में भी कमी है, ठीक है, तो हमारे यहाँ क्या है, इनसफिशिएंट फ्लो है, हमारे यहाँ पानी ही उतना नहीं है, हम देंगे क्या?
सिद्धारमैया ने बोला वहाँ के चीफ मिनिस्टर कि जब सरप्लस होता है ना तो हम तमिलनाडु को भेज देते हैं, उसमें किसी को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं होती, हम अपने आप ही भेज देते हैं, willingly release to is Tamil Nadu. पर इस बार क्या है, अनफेवरेबल कंडीशन है, तो कर्नाटका ऐसा नहीं कर पाएगा क्योंकि पानी है ही नहीं। ठीक है, कावेरी मतलब कावेरी वाटर रेगुलेशन कमेटी भी स्थगित मतलब इसका भी गठन किया गया था ताकि इसके डिस्प्यूट को सॉल्व किया जा सके। तमिलनाडु, केरला, पुडुचेरी, पुडुचेरी से ही बहती है, उसके बाद वेस्ट वहाँ जा, वहाँ चले जाती है बे ऑफ बंगाल में। तो ये वाले स्टेट्स हैं जो स्टेक होल्डर्स हैं इस डिस्प्यूट में। दो मेन कौन से हैं, कर्नाटका एंड तमिलनाडु। ठीक है, तो अभी यही डिस्प्यूट चल रहा है कि मानसून, अब देखिए क्लाइमेट चेंज जैसे कि बहुत ही ट्रिगर कर देगा कभी-कभी मानसून, ठीक है, कभी-कभी बिल्कुल सूखा लेके आ जाएगा। तो ये भी एक आप एक एग्जाम्पल पॉइंट आउट कर सकते हैं अपने ऐसे में कि कैसे क्लाइमेट चेंज ट्रिगर कर रहा है पॉलिटिकल सिचुएशंस को, पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट को ट्रिगर कर रहा है, राइट, फेडरेशन को इफ़ेक्ट कर रहा है। ये भी आप एक एग्जाम्पल लिख सकते हैं अपने एसे में। तो ऐसे करते हैं न्यूज़ का एनालिसिस कि हाँ एक न्यूज़ पकड़ी, उसे आपको डिटेल एनालिसिस करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको निकाल के रखने होते हैं अपने लिए, ठीक है, ताकि आप उस इम्पॉर्टेंट नोट्स को आप अपने आंसर्स में एसे में यूज़ करें। आपको मैं ये ये जो मैं डेली की पीडीएफ देती हूँ ना, आपको पीडीएफ का कलेक्शन नहीं रखना, आपको उसी दिन उतार के रख लेने हैं अपने नोट्स में, जहाँ पे आपके स्पेसिफिक नोट्स बने होंगे इंटर वाटर डिस्प्यूट, वहाँ पे कावेरी वाला आप मुद्दा लिख देंगे, ठीक है। ऐसे करके आपको नोट्स बना के चलने होते हैं, आपको पीडीएफ्स का कलेक्शन नहीं चाहिए, आपको उन नोट्स का कलेक्शन चाहिए जो प्रीलिम्स के दो दिन पहले भी आप पढ़ सकें, मेंस के दो दिन पहले भी आप पढ़ सकें। पीडीएफ अगर कलेक्ट की जाती है तो वो कलेक्टेड ही रह जाती है एक दिन, ठीक है। तो ज़्यादा आपको पीडीएफ के पीछे नहीं भागना, आपको कंटेंट, आपको इम्पोर्टेंट कंटेंट के पीछे भागना है, ठीक है, जो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से UPSC स्टेट पीसीएस एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो, उनके पीछे भागना है। ये देख लेते हैं थोड़ा सा, कर्नाटका ने बंद बुलवाया था, ठीक है, कि तम कि कर्नाटका ने जो पानी रिलीज़ किया है, release of Cauvery water to Tamil Nadu, उसके लिए क्या हो रहा है कि अपर कैचमेंट जो एरियाज़ हैं उसके लिए दिक्कत आ रही है, वहाँ पे कमी हो रही है, तो वहाँ की लाइफ जो नॉर्मल लाइफ है वो डिस्टर्ब हो रही है, तो इसीलिए बंद बुलवाया गया।
ठीक है, तो आज के लिए न्यूज़पेपर में था बस इतना ही। मिलते हैं कल। लेक्चर से रिलेटेड जो वैल्यू एडिशन की पीडीएफ है मैं वो दे दूँगी telegram channel पे विदाउट एनोटेशन। ठीक है, आप वो जो, जो टेलीग्राम लिंक होगी, चैनल की लिंक होगी, मैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप सब देख लीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा चैनल डेली पीडीएफ्स के लिए। ठीक है, पीडीएफ्स को ऑन द सेम डे आपको नोट करके अपने नोट्स में रख लेना है। ठीक है, तो आप उन सारे बच्चों से आगे हो जाएंगे जो डेली डेली बस पीडीएफ पढ़ लेते हैं, भूल जाते हैं। नो, आपको पढ़ना है, रिवाइज भी करना है, अपने आंसर्स में भी यूज़ करना है। ठीक है, तो मिलते हैं कल। Thank you so much, thanks for watching.